नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजलि चौहान और आप देख रहे हैं KPPN NEWS. खबरों के क्रम में आगे बढ़ते हैं और रुख करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की ओर।
रामनगरी अयोध्या को समग्र विकास बनाने के लिए अयोध्या विकास प्राधिकरण एडीए ने नवनियुक्त कंसलटेंट ली एसोसिएट के एमओयू साइन कर दिया है। एडीए उपाध्यक्ष विशाल सिंह ने प्राधिकरण कार्यालय में ली एसोसिएट के team head doctor A Panneer Selvam के साथ एमओयू साइन किया है। पैच अब कंपनी अयोध्या के समग्र विकास के लिए अपना काम शुरू कर देगी। मिली जानकारी के मुताबिक रामनगरी में ली एसोसिएट का कार्यकाल छह महीने का होगा। वहीं इन मही-, छह महीने में पैच वहीं इन छह महीनों में अयोध्या का विकास किस तरीके से होगा, इसका प्लान बनाकर प्राधिकरण सीएम योगी के सामने पेश करेगा। आपको बता दें कि अयोध्या के समग्र विकास के लिए नियुक्त associate South Asia private limited के साथ लॉर्सन एंड टुड्रो, टुब्रो और सीपी कुकरेजा एसोसिएट कम, सहयोगी कंपनी ग्रुप में कार्य करेगी। अयोध्या विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष विशाल सिंह का कहना है कि अयोध्या के समग्र विकास के लिए इस कंपनी को सेलेक्ट किया गया है। आज उन्हीं के साथ ये एमओ साइन किया गया है। बताया जा रहा है कि गुरुवार से ही काम शुरू कर दिया गया था। ली एसोसिएट ने विकास कार्य के लिए शहर के विभिन्न क्षेत्रों का निरीक्षण भी किया। पौराणिक स्थलों, नई योजनाओं के स्थानों का भी निरीक्षण किया गया। इसके साथ ही कंपनी नए बस अड्डे और मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का भी निरीक्षण कर रही है। ये भी जानकारी मिली है कि अयोध्या के लिए विकास प्राधिकरण द्वारा बनाए गए मास्टर प्लान पर भी एसोसिएट अपना सुझाव देगी। केंद्र सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार की योजनाओं को भी ली एसोसिएट अपने प्रोजेक्ट में शामिल करेगी। उन्होंने कहा कि उन्हें पूरा विश्वास है कि सीएम योगी के ड्रीम प्रोजेक्ट अयोध्या के सर्वांगीण विकास को लेकर नवनियुक्त कंसलटेंट ली एसोसिएट पूरा काम करेगी। अयोध्या से KPPN NEWS संवाददाता मोहम्मद आलम की रिपोर्ट।
साइन किया गया।
अयोध्या के समग्र विकास के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी की परिकल्पना के अनुरूप जो आरएफपी फ्लोट किया गया था, उसमें जो कंसोर्शियम सेलेक्ट हुआ था, ली एसोसिएट्स, एलएनटी और सीपी कुकरेजा एसोसिएट्स, इनके साथ में आज फॉर्मल रूप से हम लोगों ने काम शुरू कर दिया है और एमओयू पे हस्ताक्षर हो चुके हैं। आज के दिन में कंसोर्शियम की पूरी टीम यहाँ पर उपस्थित है और इनके कुछ और सदस्य भी हैं जो आज आ रहे हैं। आज का हमारा प्रारंभिक बैठक इनके साथ में हो गया है एमओयू साइन करने के बाद में। आज ये पूरा समय यहाँ के शहर के विभिन्न क्षेत्रों को, जहाँ पर कि हमारा विकास का कार्य होना है, हमारा मास्टर प्लान का जो डेवलपमेंट का एरिया है, जो हमारा नया जुरिस्डिक्शन डिक्लेयर हुआ है और विभिन्न पौराणिक स्थल, नया योजना का स्थल, हमारे जो पूरा नया बस अड्डा बना है, राम की पैड़ी ऐसे महत्व बना है, राम की पैड़ी ऐसे महत्वपूर्ण स्थलों का भ्रमण करेंगे, दौरा करेंगे और उसके बारे में जो जानकारी इनको भौतिक रूप से देख करके प्राप्त हो सकती है उसको इकट्ठा करके हम लोग आज शाम को पुनः मिलेंगे और हम चर्चा करेंगे कि इनका ऑब्जर्वेशन क्या रहा।
इनके ऑब्जर्वेशन के आधार पे जो विभिन्न प्रोजेक्ट्स हैं, जो डिफरेंट स्टेज में है, कुछ कंसेप्चुलाइजेशन में है, कुछ इम्प्लीमेंटेशन में है, कुछ इम्प्लीमेंट हो करके इनॉग्रेशन की स्थिति में आ गया है, ऐसे प्रोजेक्ट्स की एक जो सूची बनाई गई है, उन प्रोजेक्ट्स के जो स्टेक होल्डर्स हैं, ओनर्स हैं, उनके साथ में एक डिटेल्ड मीटिंग हम लोग आज के ऑब्जर्वेशन के आधार पे कल करेंगे। और उस मीटिंग के बाद में हमें उन प्रोजेक्ट्स में जो कुछ डिफाइन हो चुका है उसको कैसे एब्जॉर्ब करना है अपने डेवलपमेंट प्लान में, और ऐसी चीज़ जो डेफिनेशन के स्टेज में है उसमें क्या परिवर्तन करके उसको हम और बेहतर बना सकते हैं कि हमारा जो इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट का जो कंसेप्ट है उसको हम रियलाइज़ कर सकें, इस विषय में चर्चा करी जाएगी। हमारा जो मास्टर प्लानिंग का एक्टिविटी चल रहा है, स्टेट्यूटरी मास्टर प्लानिंग का, उसका जो रेलेवेंट डेटा है, जो उसका ज़रूरत इनको भी पड़ेगा अपनी प्लानिंग के लिए, विजनिंग के लिए, उसको भी उपलब्ध कराने के लिए, और मास्टर प्लानिंग की जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन है उसके साथ में इनका इंटरेक्शन हम लोग कल ऑर्गेनाइज करेंगे। और स्टेट गवर्नमेंट के और सेंट्रल गवर्नमेंट के जो प्रोजेक्ट्स हैं और उनके जो प्रोजेक्ट्स के जो ओनर्स हैं उनके साथ में एक डिटेल्ड इंटरेक्शन कल ऑर्गेनाइज करेंगे। तो क्रमशः ये कार्य लगातार बढ़ता रहेगा और मुझे पूरा विश्वास है और पूरी टीम के साथ में मेरी अपेक्षा भी है कि ये जो टीम है इसके साथ में मिलकर हम लोग शीघ्र ही अयोध्या अयोध्या का जो एक ग्रैंड विजन है, एक वर्ल्ड स्पिरिचुअल सिटी को रूप में डेवलप करने का, उसको रियलाइज़ कर पाएंगे।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजलि चौहान और आप देख रहे हैं KPPN NEWS. खबरों के क्रम में आगे बढ़ते हैं और रुख करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की ओर।